महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ ईडी ने 100 करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग पार्किंग घोटाला से जुड़े मामले में केस दर्ज कर लिया है। एन्टीलिया केस और हसमुख मर्डर के बाद सचिन वाजे वसूली प्रकरण में खुलासे के बाद ये सारे मामले सामने आए हैं। इसे लेकर सेक्रेटरी कुंदन और पलांडे के खिलाफ भी FIR दर्ज की गई है। इस पर बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने हमला बोलते हुए कहा कि महाराष्ट्र में बड़े घोटाले हुए हैं, इसलिए अनिल देशमुख के बाद अब अगली बारी मंत्री परब की है। बता दें कि अनिल देशमुख फिलहाल बर्खास्त हैं और उनके खिलाफ सीबीआई की जांच चल रही है।